EPS 95 पेंशन धारकों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। पेंशन धारकों को मिली दो बहुत ही बड़ी सौगात। EPS 95 पेंशन धारक है उनके लिए अभी अभी की ताज़ा बड़ी अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार जो EPS 95 पेंशन धारक है उनकी जो सरकार से उम्मीदें थी वो उम्मीदें अब पूरी होती नजर आ रही है। उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। EPS 95 पेंशन धारक है उनकी पेंशन बढ़ोतरी को लेकर ताज़ा जानकारी के अनुसार उनकी दो मांगों को मंजूरी मिली है और आपकी पेंशन की साथ में बढ़ोतरी की मांग थी वो भी मंजूरी मिली है उसको भी। तो कौन सी दो मांगों को मंजूरी मिली है और आपको बताएँगे इसके बारे में विस्तार से जानकारी, किन किन पेंशन धारकों को किस हिसाब से पेंशन मिलेगी और साथ में बताएँगे साथ ही आपका बोनस का पैसा और तीन माह का एरियर है जो कि वो आपके खातों में सरकार अब कब भुगतान करने वाली है, क्या आज या कल आपके खातों में भुगतान होने वाला है या फिर आपको वेट करना होगा, तो वो भी जानकारी इस वीडियो के अंदर बताएँगे। साथ ही ईपीएफओ ने भी आपकी पेंशन को लेकर नोटिस जारी किया है। इन सारे अपडेटों के बारे में आगे पूरे वीडियो के अंदर विस्तार से एक एक करके आपको जानकारी बताएँगे। सभी जानकारी आप सभी पेंशन धारकों के लिए काम की होने वाली है, तो इसी के लिए वीडियो में आप अंत तक बने रहेगा। और अभी तक आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि ऐसे ही पेंशन जुड़ी नई जो ताज़ा जानकारी होगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो नया टेबल के अनुसार आपको पेंशन कितना मिलेगा, कितने चरणों के अंदर आपका पेंशन का भुगतान किया जाएगा और कितनी आपको फाइनली पेंशन में बढ़ोतरी मिलेगी, तो इन तमाम सवालों के बारे में आइए जानते हैं एक एक करके विस्तार से जानकारी। सबसे पहली बड़ी खबर आ रही है EPS 95 पेंशन धारक उनके लिए, तो उनकी पेंशन में किस आधार पर कितनी बढ़ोतरी होगी। तो आपको बता देते हैं कि आपकी जो पेंशन है वो इस आधार पर मिलेगी, आपकी तीन चरणों के अंदर पेंशन की बढ़ोतरी होगी। आपकी जो सेल लिमिट है तीन चरणों के अंदर कौन-कौन सी जो सेल लिमिट है उसके अनुसार जो इस सेल लिमिट के अंदर जो पेंशन धारक आते हैं उनको पेंशन बढ़ोतरी की इस हिसाब से, जैसा कि आपको बता, अगर आपका पच्चीस हजार रुपये का मूल वेतन यानी कि एक्चुअली जो सैलरी का लिमिट है और अगर आपका पचास हजार रुपये का एक्चुअली सेल लिमिट है या फिर पिचहत्तर हजार रुपये का आपका सेल लिमिट है तो आपको कितनी इस हिसाब से पेंशन मिलेगी, इसके लिए आपको कितना कंट्रीब्यूशन करना होगा तो पेंशन आपको कितनी मिलेगी। अगर देखा जाए तो आपने नौकरी शुरू करते ही ये काम यानी कि जो शुरू किया है पैसा जमा करना है, जो कि अगर आप कोई भी जॉब करते हैं, अगर आपने 10 वर्ष इसको यानी कि कंप्लीट किया है दो हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये की प्रति माह की सेलिंग के हिसाब से, यानी कि अगर आपने पैसा जमा किया और आपका एक्चुअली मूल वेतन पच्चीस हज़ार रुपये है तो फिर आपकी मंथली सैलरी को देखा जाए कि पच्चीस हज़ार रुपये के हिसाब से तीन हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये की प्रति माह पेंशन मिलेगी। और इसी तरह देखा जाए कि अगर आपका एक्चुअली मूल वेतन सैलरी जो आपका है जो पचास हज़ार रुपये हैं और आप दो हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये प्रति माह यानी कि जो पैसा जमा करते हैं तो सात हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये की आपको पेंशन मिलेगी। फिर इसी तरह देखा जाए कि अगर आपका एक्चुअली मूल वेतन सैलरी जो लिमिट है वो आपका पचहत्तर हज़ार रुपये है, तो इस हिसाब से दस वर्ष के लिए अगर आपने प्रति माह यानी कि दो हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये जमा किया है तो इसके लिए आपको दस हज़ार सात सौ चौदह रुपये की प्रति माह पेंशन मिलेगी। अगर पाँच वर्ष और आपका जो योगदान है बढ़ा दिया जाए और आपने पंद्रह वर्ष तक यानी कि रेगुलर कंट्रीब्यूशन किया है जो कि तीन हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये का, यानी कि प्रति माह रेगुलर जो कंट्रीब्यूशन है तीन हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये का, पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी लिमिट से आपकी जो पेंशन बनती है वो पाँच हज़ार तीन सौ सत्तावन रुपये की प्रति माह पेंशन बनेगी। और देखा जाए अगर आपका मूल वेतन पचास हज़ार रुपये है और आप इसे यानी कि इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आप तीन हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये के हिसाब से तो फिर दस हज़ार सात सौ पंद्रह रुपये की आपको पेंशन मिलेगी। और इसी तरह देखा जाए कि अगर आपका एक्चुअली जो मूल वेतन यानी कि पचहत्तर हज़ार रुपये है तो सोलह हज़ार इकहत्तर रुपये की आपको पेंशन मिलेगी। और आपका और भी यानी कि पाँच वर्ष और भी कंट्रीब्यूशन यानी कि रेगुलर कंट्रीब्यूशन वो बढ़ा करके बीस वर्ष किया जाए तो फिर आपको पेंशन कितनी मिलेगी? तो आपका यानी कि अगर आपका कंट्रीब्यूशन है वो भी बढ़ा दिया जाए और आप पैसा जमा करें प्रति माह चार हज़ार सात सौ चौदह रुपये का प्रति माह आप योगदान करें तो आपको यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये की सेल लिमिट में से अगर आप पेंशन लेना चाहते हैं तो सात हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये की आपको प्रति माह पेंशन मिलेगी। और इसी तरह देखा जाए कि अगर आपका एक्चुअली मूल वेतन पचास हज़ार रुपये है और प्रति माह आप चार हज़ार सात सौ चौदह रुपये का योगदान करना चाहते हैं आपकी सीलिंग के हिसाब से, तो फिर आपको पंद्रह हज़ार सात सौ चौदह रुपये की प्रति माह पेंशन मिलेगी। और इसी तरह अगर आपका पचहत्तर हज़ार रुपये का सेल लिमिट है और प्रति माह आप चार हज़ार सात सौ चौदह रुपये की योगदान करते हैं तो फिर आपको तेईस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये की पेंशन मिलेगी। अगर देखा जाए आपने यानी कि और भी यानी कि कंट्रीब्यूशन बढ़ा करके 20 साल से 25 साल कर दिया है तो फिर आपका योगदान भी अगर आप पहले चार हज़ार सात सौ चौदह रुपये का था उससे पाँच हज़ार सात सौ छियासी रुपये का कर दिया जाए और पच्चीस हज़ार रुपये की सेल लिमिट से देखा जाए तो पेंशन बनेगा नौ हज़ार छः सौ तिरालीस रुपये। और इसी तरह अगर आपका मूल वेतन यानी कि पचास हज़ार रुपये से देखा जाए तो उन्नीस हज़ार दो सौ छियासी रुपये बनेंगे और पचहत्तर हज़ार रुपये से देखा जाए तो फिर आपका अट्ठाईस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपये आपका प्रति माह पेंशन बनेगा। और जैसे ही अगर जो आपका कंट्रीब्यूशन इसी तरह बढ़ता रहेगा तो आप अपना पैसा है जो कि आप, अगर आपकी सैलरी अधिक है, अगर आपने अधिक पैसा जमा करना चाहें या अगर आपकी इच्छा है तो फिर यानी कि आप पैसा जमा कर सकते हैं, तो उस हिसाब से आपको पेंशन भी ज़्यादा मिलेगी। और तीस वर्ष के लिए अगर आप कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं प्रति माह के हिसाब से छः हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये आप अच्छा खासा जॉब करते हैं तो इसमें आप अपने हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसा कि पेंशन के लिए दस हज़ार सात सौ चौदह रुपये की पेंशन तभी मिलेगी जब आप प्रति माह यानी कि छः हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये के योगदान से पच्चीस हज़ार रुपये की सेल लिमिट है। अगर आपका सेल लिमिट यानी कि मूल वेतन आपका है तो इसमें से आप छः हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये प्रति माह यानी कि जमा करते हैं तो फिर आपको दस हज़ार सात सौ चौदह रुपये की जो पेंशन मिलेगी जो पच्चीस हज़ार रुपये के लिमिट से। और इसी तरह अगर पचास हज़ार रुपये की लिमिट से देखा जाए तो फिर आपको पेंशन मिलेगी जो कि बाईस हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये की होगी। और इसी तरह पचहत्तर हज़ार रुपये की लिमिट से देखा जाए तो आपको चौंतीस हज़ार दो सौ छियासी रुपये की प्रति माह पेंशन मिलेगी। इसी तरह आपका जो 35 वर्ष तक अगर आप यानी कि पैसा जमा करना चाहते हैं प्रति माह के हिसाब से, अगर आप 35 वर्ष के लिए रेगुलर कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कुछ पैसा अच्छा यानी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये अधिक पैसा जमा करें, यानी कि अगर आप सात हज़ार पाँच सौ रुपये का प्रति माह यानी कि योगदान करते हैं, अगर आप यानी कि चाहें तो फिर आपकी जो अच्छी सैलरी है तो आप कर सकते हैं। इस हिसाब से अगर कैलकुलेशन इस टेबल के अनुसार देखा जाए तो पच्चीस हज़ार रुपये की सैलरी लिमिट से आपका बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का पेंशन बनेगा प्रति माह अगर आप यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये में से यानी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह जमा करते हैं तो। और इसी तरह अगर आपका पचास हज़ार रुपये के लिमिट से देखा जाए तो फिर आपको बनेगा पैसा आपका पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन। और पचहत्तर हज़ार रुपये से देखा जाए तो फिर आपका सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन बनेगा सात हज़ार पाँच सौ रुपये के प्रति माह के योगदान से पैंतीस वर्ष के लिए। तो आप इसे यानी कि टेबल के अनुसार समझ सकते हैं कि आपको पेंशन कितनी मिलेगी। ये टेबल कोई सरकार ने ऑफिशियली तौर पर नहीं जारी किया, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जारी हुई है उसके अनुसार हम आपको बता रहे हैं कि अगर इसी तरह लिमिट को लागू किया जाता है तो पेंशन धारकों को इस हिसाब से इतनी पेंशन मिल सकती है। सरकार ने इसको लेकर कोई लिमिट या फिर कोई सरकार ने आधिकारिक कोई घोषणा नहीं की है। तो चलिए जानते हैं अगली आपके लिए पेंशन से जुड़ी कौन सी बड़ी अपडेट आ रही है। अगली बड़ी अपडेट है कि आपकी ओपीएस को लेकर जो सरकार है नया कदम उठाने जा रही है, जिसके अनुसार जो पेंशन धारक है उनको अच्छा फ़ायदा देखने को मिलेगा। जो आप सभी पेंशन धारक है उनकी मांग है कि सरकार फिर से ओपीएस बहाल करे, बिना गारंटी वाली जो एनपीएस है उसको खत्म करके सरकार फिर से ओपीएस लागू करे। तो ओपीएस की बहाली को लेकर सरकार फिर से कोई अभी तक कदम सरकार ने नया नहीं उठाया है। कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दावा किया जा रहा है और जिसके अनुसार जो सरकार को कमेटी जो अपना आंकड़े सौंपेगी उसके बाद आपकी पेंशन में संशोधन हो सकता है। लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसा भी दावा किया जा रहा है कि जल्द आंकड़े जो यानी कि कमेटी पेंशन धारकों की जो एनपीएस के रिव्यू के लिए जो आंकड़े इकट्ठे किए हैं वो जल्दी सरकार को सौंपेगी, उसके बाद आपकी एनपीएस में जल्द संशोधन किया जाएगा। तो फिर आपको पेंशन की राशि में जो एनपीएस है उसमें अच्छा खासा सुधार के बाद मिलेगी। और बात करें अगर आपका एरियर की राशि को लेकर, तो एरियर की राशि को लेकर भी अच्छी अपडेट आ रही है कि सरकार आपके खातों में जल्दी तीन माह का जो एरियर है वो भी आपके खातों में भुगतान कर सकती है, जिसको लेकर पेंशनधारक काफी लंबे समय से उत्साहित हैं। और बोनस की राशि और आपका एरियर वो एक साथ भी देखने को मिल सकता है। कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दावा किया जा रहा है कि बोनस का पैसा आपको आज या कल सभी के खातों में देखने को मिलेगा। और बता दिया जाए कि एरियर की राशि को लेकर सरकार ने और बोनस की राशि को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसी जानकारी ग्यारह या बारह तारीख से आपके खातों में दीपावली से पहले पहले ये राशि मिलेगी, तो ग्यारह तारीख के आपके खातों में ये राशि आ सकती है। इसको लेकर कोई आधिकारिक घोषणा और पुष्टि सरकार ने नहीं की है कि इस तारीख को ही आपके खातों में राशि मिलेगी। कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि यह राशि आपको मिलेगी। तो ईपीएस के पेंशन धारकों के लिए जो टेबल जारी हुई उस हिसाब से पेंशन मिलती है, तो इस हिसाब से आपका कैलकुलेशन रहने वाला है। इतना पैसा अगर आप जमा करते हैं तो आप ज़्यादा पेंशन भी ले सकते हैं। तो इस तरह की आप सभी पेंशन धारकों के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ रही है।